नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel my ideas and work में। आज की ये वीडियो मेरी आर्ट एंड क्राफ्ट पर तो नहीं है, बट हाँ एक आप लोग के साथ छोटी सी एक तो लाइक टिप शेयर करना चाह रही हूँ यहाँ कि लाइक किचन में अक्सर हम लोग को ये प्रॉब्लम आती है सब्जियाँ काटने में कि कुछ टाइम के बाद हम लोग का जो नाइफ़ होता है उसकी जो sharpness होती है वो बिल्कुल रफ़ हो जाती है और मोस्टली सैलेड में टोमेटो काटने में इन सब में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं, हम सबके घर में मोस्टली सिल पत्थर तो होता ही है, तो आप सिल पत्थर ले लें या फिर कोई भी स्टोन हो सॉलिड, उस पर आप थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हुए नाइफ़ पर आप उसको इस तरीके से, जैसे मैं यहाँ पे इसको शार्प कर रही हूँ, आप भी ऐसे कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं उसकी sharpness. तो within two minute knife sharp हो जाती है स्टोन पे इस तरीके से इसको रब करने पर। इसकी जो एजेस हैं इस साइड से आप इसे रब करिए और इस तरीके से ये नाइफ़ जो है चेक करते रहिए और शार्प करते रहिए। आप देखेंगे मतलब बहुत ही आसानी से ये आपकी नाइफ़ शार्प हो जाएगी और वेजिटेबल्स वगैरह सैलेड के लिए आप बहुत ही अच्छे से जो है कटिंग कर पाएंगे। स्पेशली टोमेटोज़ जो होते हैं उनको कट करने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है, तो ऐसे आप इसको शार्प करते रहिए और कोई भी वेजिटेबल हो आप बहुत अच्छे से कट कर लेंगे। सैलेड के लिए अच्छे डिज़ाइंस भी बना लेंगे और बाहर वेंडर के लिए या फिर किसी के लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं है, सर्च करने की ज़रूरत नहीं है कि किसी को ढूंढे कोई आए तो जो है नाइफ़ उससे शार्प करवाई जाए। आप खुद ही घर में बहुत ही आसानी से हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते पे जब आपको लगे कि हाँ नाइफ़ अब थोड़ी रफ़ हो गई है, आप अपनी खुद इसको शार्प कर सकते हैं। तो आगे से या जब भी प्रॉब्लम आए ऐसी कोई नाइफ़ की sharpness की तो आप खुद करिए। और अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो आपको तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर करिएगा। और मैं दोबारा आपको कुछ वेजिटेबल्स को कट करके दिखाती हूँ। तो चलिए पहले अनियन को कट करते हैं। अब यहाँ आप देखेंगे कितनी आसानी से अनियन कट हो जा रहा है। अब इसको छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस में मैं इसे चॉप करूँगी। ये देखो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, कितनी आसानी से ये कट हो रहा है और बिल्कुल बारीक कटिंग आ रही है। आपको बहुत ज़्यादा इसमें फोर्स अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। आप देख सकते हैं वीडियो में जैसा कि बहुत ही आसानी से मैं कट कर रही हूँ।
ये देखिए, शार्प करने से पहले मुझे बहुत प्रॉब्लम आ रही थी टोमेटो को जब मैं कट कर रही थी, लेकिन अब देखिए कितना, अभी मैं टोमेटो को भी कट करके आपको दिखाऊंगी। मैंने अनियन भी चूज़ कर लिया कि चलो अनियन भी दिखाते हैं। तो ये हो गई अनियन की, प्याज की कटिंग। अब चलिए शुरू करते हैं टमाटर को काटना। तो सबसे पहले टमाटर के सबसे ऊपर का ये जो होता है हिस्सा, इसे निकाल देना चाहिए। इसको भी बारीक चॉप करूँगी। ये देखो आप कितनी आसानी से कट रहा है। तो जब भी आप लोग को प्रॉब्लम हो, घर पे ही इसे अच्छे से शार्प करिए स्टोन पर, और बाहर वेंडर्स को ढूंढने की प्रॉब्लम से छुटकारा पाइए। I hope दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। जल्दी मिलूंगी किसी अच्छे आर्ट एंड क्राफ्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.